हेलो दोस्तों, मैं हूं श्रेयांस बाठिया और आप देख रहे हो Banthiya's Training & Consultancy। क्या आपको भी ऑनलाइन पढ़ाते हुए इस तरीके के सिमुलेशंस दिखाने हैं या फिर इस तरीके के सिमुलेशंस आपके स्टूडेंट के साथ शेयर करने हैं सो that वो एक्चुअली प्रैक्टिस के साथ कंसेप्ट्स को समझ सके, या फिर इस तरीके के नोट्स, समरीज या फिर क्विजेस आपको आपके स्टूडेंट के साथ शेयर करने हैं सो that आपके स्टूडेंट उस नोट्स को पढ़ते हुए ऑटोमेटिकली उसके अंदर ही इंटीग्रेटेड उस क्विज को भी अटेम्प्ट कर पाए सो that उनके कंसेप्ट्स और भी ज्यादा रियल टाइम में क्लियर हो। तो दोस्तों आज का सेशन आपके लिए है। तो चलिए दोस्तों ये अमेजिंग ऑनलाइन प्लेटफॉर्म देखते हैं और देखते हैं इसमें क्या-क्या आपको अवेलेबल हो जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों ये अमेजिंग वेबसाइट है activelylearn.com। इसके लिंक मैंने ऑलरेडी आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। अब यहाँ पर देखिए engage every student every lesson यहाँ पर इनका मोटो है और यहाँ पर आप क्रिएट कर सकते हो एक free अकाउंट एज एजुकेटर। तो चलिए हम लोग क्रिएट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप गूगल से या फिर ऑफिस से माइक्रोसॉफ्ट के या फिर क्लेवर से भी आप यहाँ पर लॉगिन कर सकते हो, या फिर सिंपली यहाँ पर इस तरीके की डिटेल्स भरते हुए भी लॉगिन कर सकते हो। अब अभी के लिए मैं करता हूँ गूगल से साइन अप। अब यहाँ पर देखिए ये अलग-अलग डिटेल्स आपसे पूछता है सो that ये आपको बेटर सर्व कर सके या आपको सर्च करने में ये आसान बना सके। तो हमारे स्कूल का तो नाम कोई अवेलेबल है ही नहीं। तो यहाँ पर देखिए तो can't find your school join ours, तो ये ऐसा बोलते हैं कि हमारा ज्वाइन कर लो, तो हमने उनका ही ज्वाइन कर लिया। उसके बाद रोल, आप teacher हो, इंस्ट्रक्टर हो, एडमिनिस्ट्रेटर हो, डिस्ट्रिक्ट हो, ऑब्वियसली हम teacher है। टाइटल आपका क्या है तो मिस्टर। ग्रेड आप कौन सा पढ़ाते हो तो ऑब्वियसली हम मान लीजिए अभी हायर एजुकेशन पकड़ लेते हैं, और आप प्राइमरीली कौन सा सब्जेक्ट पढ़ाते हो तो फॉर एग्जाम्पल अभी के लिए मैं साइंस पकड़ लेता हूँ और उसके बाद आई कंफर्म कर लेना है। अब चलिए यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे हम लोग क्लिक करते हैं। तो देखिए इस तरीके का एक बेसिक डैशबोर्ड आपको नजर आ रहा है। अब यहाँ पर मैं इसे कर देता हूँ क्लोज। अब यहाँ पर आप बहुत सारी चीज़ें सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पर ऊपर क्लासीफाई भी कर सकते हो, मतलब ही चीज़ों को जो कोर्सेस अवेलेबल है उनको यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। अब मान लीजिए असाइनमेंट्स आपको चाहिए तो असाइनमेंट टाइप किसकी किस तरीके की चाहिए, आर्टिकल्स चाहिए, असेसमेंट चाहिए, स्टैंडर्ड्स आप कौन से चाहिए, तो वो भी यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हो। अभी के लिए मुझे यहाँ पर कोई भी फिल्टर यूज़ नहीं करना है। तो फिल्टर को देखिए हम इस तरीके से बंद भी कर सकते हैं ऊपर राइट हैंड साइड कॉर्नर में। तो फिल्टर्स एंड एक्टिविटीज़ आपको यहाँ पर नजर आती जाएगी। यहाँ पर आप कोई पर्टिकुलर टॉपिक सर्च कर सकते हो कि इस प्लेटफॉर्म पे वो अवेलेबल है या नहीं है। अब यहाँ पर लेफ्ट में देखिए इस तरीके का आपको बेसिक मेन्यू मिलेगा। अब हमारा ऑब्वियसली free अकाउंट है तो यहाँ पर देखिए ई एल ए और सोशल साइंसेस यहाँ पर लॉक्ड है क्योंकि हमने साइंस ये सब्जेक्ट सेलेक्ट किया हुआ है। क्लासेस आप यहाँ पर ऐड कर सकते हो, तो ऐड अ न्यू क्लास करते हुए डायरेक्ट आप गूगल क्लासरूम की भी क्लास आपकी यहाँ पर ऐड कर सकते हो या फिर एक मैन्युअली क्रिएट कर सकते हो। अभी के लिए मैं करता हूँ इसे कैंसिल। यहाँ पर आप देखते हैं कुछ कुछ अलग अलग रिसोर्सेज जो अवेलेबल है। फॉर एग्जाम्पल देखिए पॉपुलर असाइनमेंट्स आप कौन सी असाइन कर सकते हो आपके स्टूडेंट्स को। तो यहाँ पर देखिए केमिकल रिएक्शंस फॉर एग्जांपल मुझे चाहिए तो मैंने ये ओपन कर लिया। अब यहाँ पर केमिकल रिएक्शंस बहुत ही इंटरैक्टिव तरीके से मैं पढ़ा भी सकता हूँ या असाइनमेंट्स भी दे सकता हूँ। अब यहाँ पर देखिए ये एक असाइनमेंट क्रिएट हो चुकी है, ये एक इंटरफेस ओपन हो चुका है। असाइन टू योर क्लास करके नीचे एक बटन दिख रहा है, तो यहाँ पर आप यहाँ से असाइन कर सकते हो। अब यहाँ पर मान लीजिए मुझे reactions, products and left overs पे बात करनी है, तो यहाँ पर मॉलिक्यूल्स के रिलेटेड बात करनी है तो मॉलिक्यूल्स पे हमने क्लिक कर लेना है। तो अब यहाँ पर देखिए इस तरीके का एक स्टडी प्लेटफॉर्म यहाँ पर क्रिएट हो चुका है, ये बॉक्स क्रिएट हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए एच टू ओ टू आपको रिएक्टेंट्स में दिया हुआ है और प्रोडक्ट्स में एच टू ओ दिया हुआ है, एच टू और ओ टू लेफ्ट ओवर है। अब यहाँ पर देखिए मान लीजिए आप एच टू बढ़ाते हो तो यहाँ पर एच टू आपका आ गया है और यहाँ पर ओ टू बढ़ाते हो तो ओ टू भी आपका आ गया है। अब यहाँ पर आप वापस ऐसे बढ़ा देते हो तो देखिए दो मॉलिक्यूल्स H2 के मिला करके एक मॉलिक्यूल O2 का मिला करके दो मॉलिक्यूल्स बनाता है H2O के। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पर बिफोर रिएक्शन आफ्टर रिएक्शन का बहुत इंटरेस्टिंग सा इंटरफेस यहाँ पर बनाया हुआ है। अब सिमिलरली आप अमोनिया को यूज कर सकते हो या फिर कंबस्ट मीथेन को भी कर सकते हो। और यहाँ पर देखिए सैंडविचेस पे हम चलते हैं तो ये बेसिक एग्जाम्पल आपको केमिस्ट्री का अगर पढ़ाना है स्कूल में तो इस तरीके से आप पढ़ा सकते हो। गेम्स भी आपको यहाँ पर अवेलेबल है लेवल वन, लेवल टू, लेवल थ्री जो आपके स्टूडेंट्स यहाँ पर प्ले कर सकते हैं। उसके बाद असाइनमेंट डायरेक्शंस आप यहाँ पर दे सकते हो। देखिए क्वेश्चंस अलग-अलग यहाँ पर आ जाते हैं और वो क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन भी यहाँ पर आप असाइन कर सकते हो स्टूडेंट्स को। तो इस तरीके का एक इंटरफेस बहुत इंटरेस्टिंग सा यहाँ पर आ जाता है। सेटिंग्स आप यहाँ पर देख सकते हो कि सेटिंग्स में आपको सारी चीज़ें कंट्रोलेबल है। फॉर एग्जाम्पल आपका टेक्स्ट साइज, उसके बाद फॉन्ट आपको कौन सा चाहिए, आपकी कलर थीम आपको कौन सी यूज़ करनी है। और अगर आपके स्टूडेंट्स कोई डिस्लेक्सिक है तो वहाँ पर ऑन करते हुए यहाँ पर देखिए डिस्लेक्सिक स्टूडेंट के लिए टेक्स्ट साइज बड़ी हो जाती है और एक अलग टिपिकल सा स्पेसिफिक फॉन्ट यूज होता है तो वो भी यहाँ पर आ जाता है। अब मैं करता हूँ इसे ऑफ। ऑफ करने के बाद हम व्हाइट में ही इसे रखते हैं। अब कर देते हैं हम सेटिंग्स को क्लोज। अब यहाँ से ऊपर देखिए शेयर बटन दिया हुआ है तो आप यहाँ पर सेंड कॉपी टू कलीग्स कर सकते हो। एक्शंस यहाँ पर देख सकते हो कि व्यू नोट्स कर सकते हो, तो यहाँ पर कई सारी नोट्स अवेलेबल होती है कई सारे टॉपिक्स में, इसमें नहीं है तो कर देते हैं इसे क्लोज। अब हम चलते हैं एग्जिट प्रीव्यू पे, तो वापस से हम हमारे ओरिजिनल डैशबोर्ड पर आ जाएंगे। अब उसके बाद यहाँ पर ऊपर देखिए आपको अलग-अलग करिकुलम नजर आने वाले हैं। उसके बाद टॉपिक्स भी कई सारे अवेलेबल हो जाते हैं। अब आप साइंस रिलेटेड पढ़ाने वाले हो तो देखिए यहाँ पर मान लीजिए फिजिक्स में आप ग्रेविटी पढ़ाने वाले हो फॉर एग्जाम्पल, तो ग्रेविटी के लिए भी कई सारी चीज़ें आपको यहाँ पर अवेलेबल है। तो एज इट इज आप ऑनलाइन पढ़ाने के लिए इसे यूज़ कर सकते हो। For example universal law of gravity मान लीजिए आपको पढ़ाना है तो यहाँ पर आपने क्लिक कर दिया तो देखिए ये पूरा का पूरा करिकुलम लोड हो चुका है। तो अब यहाँ पर इस करिकुलम में ऊपर आप देख सकते हो कि ये नोट्स दिए हुए हैं और समरी दी हुई है। कुछ चीज़ें लॉक्ड है, कुछ चीज़ें आपको ओपन है। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर देखिए कि इक्वेशंस यहाँ पर दिए हुए हैं और यहाँ पर देखिए डेफिनेशन ऑलरेडी हाईलाइटेड है, तो आपको हाईलाइट करने की भी आवश्यकता नहीं है। अगर आप चाहते हो कि इसे सुनना है आपको तो यहाँ पर रीड लाउड आप क्लिक कर दो, तो रीड लाउड पे क्लिक करते ही यहाँ पर ये टेक्स्ट पढ़ना स्टार्ट कर देगा। तो इस तरीके से आप कर सकते हो।
प्रिंट आप यहाँ पर अवेलेबल नहीं है क्योंकि आप प्रीमियम वर्जन में नहीं हो। यहाँ पर कोई स्पेसिफिक वर्ड सर्च कर सकते हो। एक्शंस में भी देखिए यहाँ पर व्यू नोट्स कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर ये दिख रहा है नोट्स आपको, तो मेन आइडिया क्या है, और यहाँ पर इस तरीके से नोट्स भी आपको नजर आने वाले हैं। तो इस तरीके की नोट्स आप प्रिंट भी कर सकते हो। तो प्रिंट दिस नोट्स पे आप क्लिक करके इसे पीडीएफ के फॉर्म में इस तरीके से आप एक्सट्रैक्ट करते हुए आपके स्टूडेंट्स के साथ शेयर भी कर सकते हो। अभी के लिए करता हूँ मैं इसे क्लोज। उसके बाद व्यू क्वेश्चंस पे क्लिक करते हैं तो देखिए इस तरीके के क्वेश्चंस आपको अवेलेबल हो जाते हैं और ये क्वेश्चन आप आपके स्टूडेंट्स के हिसाब से एडिट भी कर सकते हो बाद में। तो एडिट करने के बाद आप आपके स्टूडेंट के साथ ये सारी चीज़ें शेयर कर सकते हो। मैं करता हूँ इसे क्लोज। उसके बाद देखिए इतनी सारी ब्यूटीफुल नोट्स है बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस के साथ। तो ये इंटरैक्टिव लर्निंग होती है, एंगेजिंग लर्निंग होती है। तो ये आपके स्टूडेंट के साथ अगर आप शेयर करते हो या फिर डायरेक्टली आपके स्क्रीन रिकॉर्डिंग करते हुए ये स्क्रीन पर पढ़ाते हुए ही आप बीच में इस क्वेश्चन को आंसर करते हो तो ये सारा का सारा बहुत इंटरेस्टिंग बना देगा आपके स्टूडेंट्स के लिए। तो देखिए यहाँ पर इलस्ट्रेशंस भी दिए हुए हैं और ये बहुत अमेजिंग है। जितने भी लिमिटेड टॉपिक्स यहाँ पर आपको अवेलेबल है, यहाँ पर बहुत बढ़िया से आपको कंटेंट मिल जाता है पढ़ाने के लिए। वापस हम बैक चलते हैं, इसे कर देते हैं एग्जिट। तो देखिए आर्टिकल्स भी आपको मिल जाते हैं, टेक्स्ट बुक सेक्शंस भी आपको मिलते हैं। टेक्स्ट बुक सेक्शन में भी देखिए आप अलग अलग टॉपिक सेलेक्ट कर सकते हो। ऑब्वियसली ग्रेविटी में टॉपिक्स आपको कम मिलते हैं। यहाँ पर देखिए टेक्स्ट बुक सेक्शंस आपको पांच मिलते हैं, आर्टिकल्स चार मिलते हैं, वीडियोस आपको एक मिलता है। सिमुलेशंस देखिए यहाँ पर सिमुलेशंस में आपको प्रैक्टिकली आपको एक्सपेरिमेंट करके बताने में और कंसेप्ट एक्सप्लेन करने में अवेलेबल हो जाता है। देखिए ये लोड हो रहा है, जैसा ही ये लोड होना कंप्लीट हो जाएगा वैसा ही आपको एक्चुअल एक्सपेरिमेंट बेस्ड, अब यहाँ पर देखिए फोर्स बता रहा है मास टू पर by mass one and mass one by mass two बता रहा है। यहाँ पर न्यूटन्स में ये सारा चल रहा है। अब यहाँ पर आप इसे कम या ज़्यादा कर सकते हो। देखिए इसे बढ़ा लिया हमने, बाद में कम भी कर लिया। साइंटिफिक एनोटेशंस के साथ इसे बता सकते हो या डेसिमल नोटेशंस भी रख सकते हो। अब साइंटिफिक नोटेशन जनरली हम यूज़ करते हैं। उसके बाद कांस्टेंट साइज भी आप रख सकते हो, तो कांस्टेंट साइज में भी आप इस तरीके से यहाँ पर अलग अलग ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको शॉर्टकट कीज भी मिल रही है, तो कीबोर्ड शॉर्टकट्स यूज़ करते हुए आप ये एक्सपेरिमेंट्स जो है बहुत फास्ट कर सकते हो। अब मैं एक सजेशन यहाँ पर ये देना चाहूँगा कि जब भी आप इस तरीके से सिमुलेशंस यूज़ करते हुए ऑनलाइन पढ़ाना चाहो तब ये सिमुलेशंस किस तरीके से काम करते हैं सबसे पहले आप एक बार देख लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से है ये, स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हो बाद में, सो that आप आपके स्टूडेंट्स को शेयर कर सको बाद में। अब मैं करता हूँ वापस से बैक। तो इस तरीके के सिमुलेशंस भी आपको अवेलेबल है। तो दो टाइप के सिमुलेशंस यहाँ पर अवेलेबल थे इस असाइनमेंट में। असेसमेंट्स यहाँ पर एक अवेलेबल है, करिकुलम यूनिट्स भी यहाँ पर दिए हुए हैं। तो टॉपिक्स आप यहाँ से देख सकते हो, इंटरैक्टिविटीज भी यहाँ से आप देख सकते हो, सर्च कर सकते हो। तो टोटल 37 टाइप की इंटरैक्टिविटीज यहाँ पर आपको अवेलेबल है। केमिस्ट्री रिलेटेड है, उसके बाद नेचर रिलेटेड भी है, फिजिक्स रिलेटेड भी कई सारी इंटरैक्टिविटी आपको मिल जाती है। For example energy form and their change. अब अगर आप स्कूल teacher हो तो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट एनिमेशंस क्रिएटेड है और इसे सिमुलेट करते हुए आप बड़े ही आराम से ऑनलाइन पढ़ा सकते हो दोस्तों।
तो यहाँ पर देखिए केमिस्ट्री, फिजिक्स रिलेटेड भी चीज़ें बहुत सारी दी हुई है, सिमुलेशंस आपको अवेलेबल है। अब लाइट वेव्स या साउंड वेव्स सिखाना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है अगर आप बोर्ड पर ड्रॉ करते हुए पढ़ाओ, बट इन सिमुलेशंस को यूज करते हुए टेक्निकली आपके स्टूडेंट्स को भी सारी चीज़ें समझ में आ सकती है। तो ये बहुत ही अमेजिंग प्लेटफॉर्म है और ऑब्वियसली एब्सोल्युटली free है अभी के लिए। और उसी के साथ आपको मिल जाता है न्यूज़ एंड आर्टिकल्स भी। तो न्यूज़ एंड आर्टिकल्स में भी देखिए आप हर टॉपिक के लिए अलग-अलग टाइप की न्यूज़ देख सकते हो। जैसा फिजिक्स में क्या-क्या न्यूज़ चल रही है तो वो भी आप स्टूडेंट के साथ शेयर कर सकते हो, सो that वो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से भी अपडेटेड रहे और इस तरीके से आप आपके एंगेजमेंट्स को भी बढ़ा सको। तो आशा करता हूं दोस्तों कि आपको ये प्लेटफॉर्म बहुत अमेजिंग लगा है। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछिएगा जरूर। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना न भूलिएगा, सो that इस तरीके के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक हमेशा पहुंच जाया करे। Thank you.